क्या मलाइका अरोडा ने बोला जूट? खुद को वीगन बता कर खाया नॉन वेज जीहां फरा खान की वीडियो से सोशल मीडिया पर बवाल मचा हुआ है जलक दिखला जाई 11 की सेट पर मलाइका अरोडा को नॉन वेज खाते वे देखा गया जिसके बाद से लोग उनके उस दावे पर सवाल उठा रहे हैं जब उन्होंने कहा था कि वो वेजेटेरियन से वीगन हो गई है देखिए वीडियो जलक दिखला जाई 11 सिर्फ कंटेस्टेंट की परफोर्मेंस के लिए सुचिया नहीं बटोर रहा बलकि शोव में तीनों जज़िस भी अपने किसी ना किसी वज़े से लाइम लाइट बटोर रहे हैं पिछली कुछ समय से फरा खान जलक की सेट पर टेस्टी फूड वाले वीडियो शेयर करने को लेकर चर्चा में आई थी फरा खान ने जलक की सेट से इंस्टरगरम अकाउंट पर कई वीडियो शेयर कर दिखाया कि वे जज़ के सांस साथ क्या क्या खा रही है अब इस पूड वीडियो की वज़े से मलाइका रोड़ बड़ी मुश्किल में आ गई है दरसल एक वीडियो में फरा को मलाइका को नौन वेज परोस्ते देखा गया उन्होंने यह भी कहा कि यखनी पुलाव मलाइका का फेवरेट है यह वीडियो में फरा मलाइका को रोस्टेट चिकन काटने के लिए भी कहती है फराखान की इस वीडियो के बाद मलाइका और उड़ा को बुरी तरह से ट्रोल किया जा रहा है लोगों ने मलाइका के उस दावे पर सवाल उठाया जिसमें उन्हेंने खुद को वीगन से कनवर्ट होने का दावा किया था इस बात को लेकर लोगों ने बुरी तरह ट्रोल कर रहे हैं फिलाल इस कॉंट्रोवर्सी पर अभी तक मलाइका और उड़ा ने इस पर कोई बयान या कोई सफाई नहीं दी है आपकी इस खबर को लेकर क्या रहा है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और भी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें